हेलो फ्रेंड्स, आज हम बात करने वाले हैं रसायन विज्ञान के कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चन के बारे में। और यदि आप किसी भी सब्जेक्ट के इसी तरह objective question को देखना चाहते हैं तो वीडियो के प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। और यदि आप हमारे हर अपडेट्स को पाना चाहते हैं तो अभी चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, निम्न में कौन ऑक्सीकरण नहीं है? अवक्षेपण, भोजन का पचना, श्वसन, दहन। तो इसका सही आंसर होगा अवक्षेपण। अगला प्रश्न है, नमक के घोल में सिल्वर नाइट्रेट का घोल डालने पर दही जैसा पदार्थ उत्पन्न होता है, यह कौन सी अभिक्रिया है? विस्थापन अभिक्रिया, उदासीनीकरण, संयोजन, अवक्षेपण। तो इसका सही आंसर होगा अवक्षेपण। संक्षारण किस प्रकार की अभिक्रिया है? अपचयन अभिक्रिया, अवक्षेपण अभिक्रिया, उपचयन अभिक्रिया, संयोजन अभिक्रिया। तो इसका सही आंसर होगा उपचयन अभिक्रिया। अगला प्रश्न है, किसी रासायनिक अभिक्रिया में ऑक्सीजन के अनुपात का बढ़ना क्या कहलाता है? अपचयन अभिक्रिया, उपचयन अभिक्रिया, ऊष्माशोषी अभिक्रिया, विस्थापन अभिक्रिया। तो इसका सही आंसर होगा उपचयन अभिक्रिया। निम्न में कौन सी अभिक्रियाओं के युग्म हमेशा साथ साथ होते हैं? संयोजन और विघटन, अवक्षेपण और विस्थापन, उदासीनीकरण और विस्थापन, ऑक्सीकरण और अवकरण। तो इसका सही आंसर होगा उदासीनीकरण और विस्थापन। सोडियम हाइड्रोक्साइड और हाइड्रोक्लोरिक अम्ल की अभिक्रिया से सोडियम क्लोराइड और जल बनाते हैं, यह कौन सी अभिक्रिया है? उदासीनीकरण, विघटन, संयोजन, अवक्षेपण। तो इसका सही आंसर होगा उदासीनीकरण। किसी अभिक्रिया में भाग लेने वाले पदार्थ क्या कहलाते हैं? प्रतिफल, अवकारक, अभिकारक, ऑक्सीकारक। तो इसका सही आंसर होगा अभिकारक। श्वसन किस प्रकार की अभिक्रिया है? ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया, संयोजन अभिक्रिया, उपचयन अपचयन अभिक्रिया, द्विअपघटन अभिक्रिया। तो ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया। प्रबल अम्ल और दुर्बल क्षारक से बने लवण का पीएच मान क्या है? सात से अधिक, सात से कम, सात, दस और चौदह के बीच, चौदह से कम। तो इसका सही आंसर होगा सात से कम। क्षारक को जल में घोलने पर क्या मुक्त होता है? OH minus ion, H plus ion, दोनों आयन, कोई आयन नहीं। तो इसका सही आंसर होगा OH माइनस आयन।
दही में किस प्रकार का अम्ल पाया जाता है? लैक्टिक अम्ल, साइट्रिक अम्ल, ऑक्जेलिक अम्ल, अन्य। तो इसका सही आंसर लैक्टिक अम्ल। किसी अम्ल में मुख्य रूप से एक परमाणु अवश्य मौजूद रहता है जो धातु से अभिक्रिया कर एक गैस उत्पन्न करता है। हाइड्रोजन, ऑक्सीजन, नाइट्रोजन, अमोनिया। तो इसका सही आंसर होगा अमोनिया। वे पदार्थ जिनके स्वाद खट्टे होते हैं और जो नीले लिटमस के घोल को लाल बनाता है, क्या कहा जाता है? अम्ल, लवण, भस्म, क्षारक। तो इसका सही आंसर होगा अम्ल। जल में घुलनशील भस्म क्या कहलाते हैं? क्षारक, क्षार, संक्षारण, क्षरण। तो इसका सही आंसर होगा क्षार। निम्न में कौन प्रबल अम्लीय है? pH equal to seven, pH equal to fourteen, pH equal to zero, pH equal to three. तो इसका सही आंसर होगा pH equal to zero. Litmus रंजक बैंगनी रंग का होता है जो निकाला जाता है। लाल, लाइकेन, पत्ता गोभी, हल्दी और पेटूनिया फूल। तो इसका सही आंसर होगा लाइकेन। शुष्क बुझा हुआ चूना पर क्लोरीन गैस की क्रिया से कौन सा पदार्थ बनता है? कैल्शियम क्लोराइड, विरंजक चूर्ण, हाइड्रोक्लोरिक अम्ल, जल। तो इसका सही आंसर होगा विरंजक चूर्ण। हल्दी, लिटमस पत्र आदि किस प्रकार का सूचक है? संश्लेषित, प्राकृतिक, प्राकृतिक एवं संश्लेषित, अन्य। तो इसका सही आंसर प्राकृतिक। अपच का उपचार करने के लिए निम्न में से कौन सी औषधि का उपयोग होता है? एंटीसिड, एंटीबायोटिक, एनाल्जेसिक, एंटीसेप्टिक। तो इसका सही आंसर होगा एंटी एसिडिक। निम्न में कौन ऑक्सीकरण नहीं है? दहन, अवक्षेपण, भोजन का पचना, श्वसन। तो इसका सही आंसर होगा अवक्षेपण। प्राकृतिक गैस का दहन किस प्रकार का रासायनिक अभिक्रिया है? संयोजन अभिक्रिया, अपघटन अभिक्रिया, ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया, विघटन अभिक्रिया। इसका सही आंसर ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया। कॉपर चूर्ण को वायु में गर्म करने पर उसके सतह पर कॉपर ऑक्साइड की एक परत जम जाती है। इस परत का रंग कैसा है? काली, श्वेत, पीली, भूरा।
काली। साग सब्जियों का विघटित होकर कंपोस्ट बनना किस अभिक्रिया का उदाहरण है? उष्माशोषी, उष्माक्षेपी, विस्थापन, उभयगामी। तो इसका सही आंसर होगा उष्माक्षेपी। सोडियम हाइड्रोक्साइड का पीएच मान लगभग है ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह। चौदह। किसी उदासीन विलयन का पीएच मान है सात, दो, नौ, ग्यारह, सात। दांत का मसूड़ा किस पदार्थ का बना होता है जो काफी कठोर है? Copper chloride, calcium phosphate, calcium carbide, calcium carbonate. तो इसका सही आंसर होगा कैल्शियम फास्फेट। इमली में कौन सा अम्ल है? मेथनोइक अम्ल, टार्टारिक अम्ल, लैक्टिक अम्ल, ऑक्जेलिक अम्ल, टार्टारिक अम्ल। उपचयन अपचयन अभिक्रिया को क्या कहते हैं? उष्माशोषी अभिक्रिया, रेडॉक्स अभिक्रिया, अवक्षेपण अभिक्रिया, उष्माक्षेपी अभिक्रिया। तो इसका सही आंसर होगा रेडॉक्स अभिक्रिया। दानेदार जस्ता पर तनु सल्फ्यूरिक अम्ल डालने पर कौन सा गैस उत्सर्जित होता है? Hydrogen gas, sulphur dioxide, oxygen gas, इसमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर होगा हाइड्रोजन गैस। सूर्य प्रकाश की उपस्थिति में पौधे CO2 और जल से अपना भोजन यानी ग्लूकोज तैयार करते हैं। यह कौन सी अभिक्रिया है? विस्थापन, विघटन, प्रकाश रासायनिक, अवक्षेपण। तो इसका सही आंसर होगा प्रकाश रासायनिक। जिंक तथा लेड कॉपर की अपेक्षा कम अभिक्रियाशील है, अधिक अभिक्रियाशील है, समान क्रियाशील है, अन्य। तो इसका सही आंसर अधिक क्रियाशील है। अंगूर का किण्वन करना एक रासायनिक परिवर्तन है, भौतिक परिवर्तन है, रासायनिक और भौतिक दोनों है, अन्य। सही आंसर रासायनिक परिवर्तन है। मैग्नीशियम के रिबन के दहन होने पर किस प्रकृति का लौ उत्सर्जित होता है? लाल और चमकदार, नीला चमकदार, श्वेत चमकदार, हरा चमकदार। तो इसका सही आंसर होगा श्वेत चमकदार। सिरका में कौन सा अम्ल पाया जाता है? लैक्टिक अम्ल, साइट्रिक अम्ल, मेथेनोइक अम्ल, एसिटिक अम्ल। तो इसका सही आंसर होगा एसिटिक अम्ल।
अगला क्वेश्चन है, निम्न में कौन विजातीय यौगिक है? प्लास्टर ऑफ पेरिस, खड़िया, संगमरमर, चूना पत्थर। सही आंसर प्लास्टर ऑफ पेरिस। तो यदि आप ऐसे ही और भी क्वेश्चंस को देखना चाहते हैं तो वीडियो के प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। और यदि हमारे हर अपडेट्स से जुड़ा रहना चाहते हैं तो अभी चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें। जय हिंद, वंदे मातरम।